Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक है कि क्या है आपके partner का फैसला आपके relationship को लेकर, क्या चल रहा है उनके दिमाग में आपके relationship को लेकर, क्या वो उस relationship में एफर्ट्स डालेंगे? अगर आप लोगों के बीच में नो contact हुआ है, आप लोगों के बीच में प्रॉब्लम्स चल रही है, लॉन्ग डिस्टेंस है, ब्रेकअप सिचुएशन है, और डियर हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि क्या है आपके partner का आगे फैसला, क्या लेंगे वो अपने इस relationship को लेकर फैसला। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा डियर, क्योंकि यहाँ पर आपके partner के एनर्जीज को चेक करेंगे कि ये partner आपके रिश्ते में क्या एफर्ट्स डालना चाहता है। डियर, यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये partner जो हैं आपके, कहीं ना कहीं इस partner ने आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ी कर दी है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें खड़ी कर दी है और डियर ये इंसान आपके प्यार को समझ नहीं पाया है। इसने ब्रेकअप वाली सिचुएशन खड़ी करी, आप दोनों के रिश्ते में बहुत ज़्यादा दूरी लाने की कोशिश करी है और वजह बहुत सारी ऐसी दिखाई दे रही है जिसकी वजह से हो सकता है कि आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई है। कोई लेडी है, कोई ऐसी एनर्जी यहाँ पर नज़र आ रही है जो बहुत ही, जिसके हाथों में सब कुछ था, जिसके पास में सब कुछ था, तो वो वाली एनर्जी यहाँ पर नज़र आ रही है। आप लोगों के रिश्ते में अगर सब कुछ खोया है, सब कुछ डूबा है, सब कुछ टूटा है, तो किसी ने तो आग लगाई है आपके रिश्ते में। आपके partner और आपके बीच में जो सिचुएशन है वो पूरी तरह से बता रही है कि आपका आपके partner से रिश्ता ऐसे टूटा है, ऐसे बिखरा है, स्टक सिचुएशन में आप मुझे नजर आ रहे हो यहाँ पर। डियर देखिए उनकी ज़िंदगी में इस समय क्या चल रहा है। आपके partner की अगर हम बात कर रहे हैं तो डियर partner की ज़िंदगी में बहुत कुछ बिगड़ रहा है, बहुत कुछ हालात, बहुत कुछ सिचुएशन ऐसी बिगड़ चुकी है, क्योंकि जिसके कहने में ये चल रहे थे, जिसकी कहने में ये कहीं ना कहीं चीज़ों को ख़राब कर रहे थे, उस महिला की वजह से, उस लेडी की वजह से इन्होंने अपना परिवार, अपनी लाइफ पहले ही ख़राब कर ली। यहाँ पर ब्रेकअप सिचुएशन नज़र आ रही है और ये ब्रेकअप सिचुएशन बता रही है कि आपके partner और आपके relationship में जो भी दूरियां आई हैं, जो भी प्रॉब्लम्स आई है, ये किसी मदर फिगर की वजह से आई है या फिर कोई ऐसी लेडी है जो बहुत एजेड है और जिसने कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कराया है। आज आप दोनों के रिश्ते जो बिगड़े हैं, आप दोनों के रिश्ते में जो समय आपका partner आपको नहीं दे पा रहा, जो समय आपका partner आपको देने से कहीं ना कहीं भाग रहा है, तो ये third party की ही चालें यहाँ पर नज़र आ रही है। ये third party ही है जो आप दोनों के रिश्ते में आड़े आ रही है। और डियर दोनों का रिश्ता यहाँ पर इस इंसान की वजह से टूटा है। ये कोई महिला की एनर्जी है, ये महिला जो भी है आपके रिश्ते में कोई ऐसी महिला की एनर्जी आ रही है जिसने आपका रिश्ता पूरी तरह से ब्रेक कराया, जिसने आपके रिश्ते में पूरी तरह से कड़वाहट ला के रखी है। कोई बहुत हिडन एनर्जी में आपके इर्द गिर्द घूमता रहता है। और डियर दोनों, आप दोनों का जो रिश्ता जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अच्छी थी, जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अच्छी ही नज़र आ रही थी, जिस रिश्ते में आपको बहुत प्यार नज़र आ रहा था, वो रिश्ते में अब आपको नफरत के सिवा कुछ नज़र नहीं आता है। वो रिश्ता बहुत ज़्यादा ब्रेकअप वाली सिचुएशन में आ गया है। और डियर आप दोनों के दिल में, दिमाग में इतनी नफरत भर दी है इस महिला द्वारा, इतनी ज़्यादा कि आपका रिश्ता टूट गया है। ये दिखाई दे रहा है कि आपका relationship ko lekar aapke partner जो चीज़ों पर सोच रहे हैं, जो चीज़ों पर आपके partner का फोकस है, वो फोकस ये है कि वो इस रिश्ते पे काम भी करना चाहते हैं, वो इस रिश्ते में दोबारा चीज़ों को सही भी करना चाहते हैं, आपके लिए डिसीजन लेना चाहते हैं। और डियर ये दिखाई दे रहा है कि आपके partner का फैसला बहुत ही खास यहाँ पर दिखाई दे रहा है और उस खास फैसले को लेकर यहाँ पर बहुत बहस हो रही है। शायद इनके फैमिली मेंबर्स जो हैं वो भी बहुत बहस कर रहे हैं, आगे बढ़ने नहीं दे रहे आपके partner को। लेकिन अभी आपके partner जिस भी बंधनों में उलझे हैं, जिस भी प्रॉब्लम में उलझे हैं, वो प्रॉब्लम वो कहीं ना कहीं हटाते हुए दिख रहे हैं। वो किसी third party की बातों में अब अपना जीवन बर्बाद नहीं करना चाहते, वो किसी third party की बातों में आकर अब और ज़्यादा गलत फैसला नहीं लेना चाहते हैं। डियर आपके partner की सोच आपको लेकर बहुत ज़्यादा ऐसी दिखाई दे रही है कि वो जान चुके हैं कि आपकी इसमें गलती नहीं है। अगर आप दोनों के बीच में आज ये रिश्ता नहीं बन पा रहा है, अगर आप दोनों के बीच में ये रिलेशन में जो दरार आ रही है या आप दोनों एक दूसरे से दूर हुए हैं, तो ये partner जान चुके हैं कि किसी थर्ड पर्सन की वजह से या third party की वजह से ये रिश्ता बिखरा है, ये रिश्ता खराब हुआ है। बहुत ईगो भर दिया था इस third party ने आपके partner के दिल में, दिमाग में। और ये वो सच है डियर जो जानना आपके लिए ज़रूरी है कि आपके जीवन में सबसे पहले क्या चीज़ें थी और अभी क्या हालात हो गए हैं। क्योंकि यहाँ पर दिख रहा है कि पहले आपके जीवन में बहुत ज़्यादा खुशियाँ थी, बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस थी, लेकिन अभी आपके जीवन में बहुत ज़्यादा उदासी नज़र आ रही है, बहुत ज़्यादा हार आपके जीवन में मैं देख रही हूँ। और डियर ये दिख रहा है कि सब आपके जीवन से जितनी खुशियाँ थी इस महिला द्वारा छीन ली गई है। हार्ट ब्रोकन की एनर्जी है, बहुत ज़्यादा इस महिला ने आपके जीवन में कष्ट दिया है। और डियर देखिए आपके जीवन में कुछ चीज़ें ऐसी कराई है कि आपको बहुत रोना पड़ा है, बहुत रोना पड़ा है इस महिला के कारण। आपकी लाइफ में बहुत सारी दिक्कतें आई है, बहुत सारी नेगेटिव एनर्जीज इस महिला ने आपके जीवन में डाली है।
देखो, आप अपने एनर्जी पे काम कर रहे हो, आप अपने कैरियर पर काम कर रहे हो, लेकिन आपका अपने कैरियर पे काम करना, आपका अपनी लाइफ में आगे बढ़ना, यहाँ पर ये बता रहा है कि अब इस third party से और आपके partner को जो इस third party ने सिखा पड़ी करी है, यहाँ पर आपके partner देख नहीं पा रहे आपके अंदर बदलाव, आपके अंदर चेंज। तो आपका इतना बदल जाना उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। आपके बदलाव ने उनको कहीं ना कहीं घायल कर दिया है। वो कुछ सोच में आ गए हैं, कुछ सोचने पर मजबूर हो गए हैं आपके partner. हर एक बात यहाँ पर ये बता रही है कि आपके partner के जीवन में इस third party का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इस third party ने आपके partner को अपने इन्फ्लुएंस में ले रखा है। और डियर, इस third party के अटेंशन के कारण, third party की ज़िंदगी के कारण मुझे ये दिखाई दे रहा है कि डियर आपके partner की ज़िंदगी पूरी तरह से दो राहे में दो राहे में आ गई है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि सो नहीं पाते हैं, इनको बहुत ज़्यादा गंदे सपने आते हैं, डरावने सपने इनको सताते हैं और डियर बहुत गुस्सा इनको हावी हो गया है। जैसे कि partner है ना, बहुत रूखे रूखे से हो गए हैं डियर। ये दिखाई दे रहा है सिर्फ सब कुछ क्यों हो रहा है आपके रिश्ते में, क्योंकि ये दूरियां जो आई है, ये जो रिश्ता ख़त्म हो रहा है, इसको मिटाना चाहती है ये third party. इस रिश्ते को मिटाकर अपनी दुनिया बनाना चाहती है ये third party. देखिए डियर, यहाँ पर कार्ड्स क्या बता रहा है, नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर बता रहा है फोर ऑफ कप्स की एनर्जी, स्ट्रेंथ का कार्ड है। और डियर ये चीज़ होनी ही है, बहुत ज़्यादा उदास, बहुत ज़्यादा दुखी हैं आपके partner, चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं, चीज़ों को समझ रहे हैं, आपके बारे में बहुत कुछ सोचा भी जा रहा है। ये third party चाहती है कि आपके partner आपको भूल जाएं, ये third party चाहती है आपके partner आपकी तरफ ना बढ़े। तो ये third party बहुत जल भुंज रही है डियर। यहाँ पर एट नंबर कुछ खास मुझे दिखाई दे रहा है, सेवन नंबर कुछ खास मुझे दिखाई दे रहा है, थ्री फोर नंबर यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो ये third party जो है जल रही है और डियर बहुत जलन है इस third party के अंदर, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके साथ में होगा जस्टिस, तो जस्टिस आपके साथ में होने वाला है। देखिए ये third party चाहती है अब आपके partner जो हैं डियर लेंगे फैसला, क्योंकि ये जो third party यहाँ पर नज़र आ रही है या कोई महिला जो नज़र आ रही है, ये आपके जीवन में ऐसे सिचुएशन खड़े कर रही थी, ऐसे ब्रेकअप वाली हालात खड़े कर रही थी जिनकी वजह से कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम में आ गई है, बहुत सारी चीज़ें कहीं ना कहीं डगमगा गई है, आपके साथ गलत करा गया है। हो सकता है कि आपके जीवन में बहुत ज़्यादा चीज़ें नेगेटिव हुई है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं।
कोई जलता है आपके हंसी से, कोई जलता है आपकी खुशी से, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। इसी वजह से आपके जीवन में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े, फाइट हुई है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें हुई है, वो चीज़ें यहाँ पर नज़र आ रही है डियर। ये मुझे दिख रहा है कि बहुत सारी चीज़ें नज़र आ रही है डियर। अब यहाँ पर आगे ये नज़र आ रहा है कि आप अब जो आपके जीवन में होने वाला है ना, आ, कहीं ना कहीं इस third party और partner के कारण आपने बहुत कुछ सहा है। अब आपको जस्टिस मिलेगा। आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो हैं कुछ अलग होएगी, कुछ अद्भुत आपके लाइफ में होने जा रहा है, आपको उसके लिए तैयार रहने की ज़रूरत है। और डियर आप जिन जिस partner के बारे में सोच रहे हैं, आपके partner जो है ना वो अब आपके लिए स्टैंड लेंगे, वो अब आपके लिए चीज़ों को सही करेंगे। अकेले में बहुत सोच विचार चल रहा है आपके partner का, अकेले में बहुत सारी चीज़ों को लेकर आपके लिए बातें सोची जा रही है, आपको लेकर चीज़ें सोची जा रही है, वो दिखाई दे रहा है। उनके मन में आपके लिए अभी एक अच्छी भावनाएं नजर आ रही है, अच्छी फीलिंग्स नजर आ रही है, आपको लेकर बहुत कुछ करना चाहते हैं आपके partner. और डियर आने वाले कुछ टाइम में ये स्टैंड लेंगे, ये चीज़ों को सही करेंगे। ये आपके रिश्ते में जो भूल चूक हुई है, जो इन लोगों ने गलत चीज़ कर दी या आप लोगों के बीच में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, उसको दूर करना चाहते हैं। देखिए अब आपके partner के दिल में आप बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हो, आपके partner यहाँ पर आपके लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि आप जिस तरह से चेंज हो रहे हो, आप दिन प्रतिदिन अपने आप में जो बदलाव ला रहे हो, वो देख देख कर ये बंदा परेशान हो रहा है, ये बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है, वो एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। डियर हिडन एनर्जी में कोई है आपके इर्द गिर्द जो कहीं ना कहीं आपकी मासूमियत का, आपके प्यार का फ़ायदा उठा रहा है। उसी कारण से आप दोनों के रिश्ते में ब्रेकअप हुआ है, उसी कारण से आप दोनों का रिश्ता जो है वो ख़त्म हुआ है। तो यहाँ पर दिख रहा है कि आप दोनों का रिश्ता जो है वो ख़त्म कर दिया गया है। ओके, तो डियर ये अभी आपके partner यहाँ पर एक्शन लेंगे, क्योंकि अब ये जिस भी बंधन में उलझे हैं, जिस भी प्रॉब्लम में उलझे हैं, उस बंधन और उलझनों से ये अपने आप को बाहर निकालेंगे, चीज़ों से बाहर निकाल कर दिखते हुए दिख रहे हैं आपके partner. काफ़ी चीज़ों को सही करेंगे आपके partner. Okay dear.